निर्शा शेत्र के मैथन डैम के गोगना खाट में सोमवार की सुभर तैरताव एक शव मिलने से शेत्र में संसनी फैल गई बताया जा रहा है कि शव का पैचान शेक नसीम के रूप में की गई जो मदंडी पंचायत पहाडबाद का रहने वाला है शव मिलने की खटना आग की तरफ फैल गई और लोगों का हुजुम लग गया सूचना मिलते ही मैथन निर्शा स्जी पियो और मैथन पुलिस अपने दल बल के साथ खटना सल पर पहुंची निर्शा स्जी पियो विजे कुश्वाह ने बताया कि कल मैथन ओपी में मृतक शेख नसीम के परिवार द्वारा अगुमशुदगी का रिपोर्ट दर्स कराई गई थी पुलिस द्वारा जांश परताल खोजबीन की जा रही थी आज ये जानकारी मिली कि मृतक नसीम शेख कश्व मैथन डैम के पानी में मिला है वहीं बताया जा रहा है कि मृतक कल अपने दोस्तों के साथ शराब का सेवन किया था उसके बाद सभी दोस्तों के साथ स्नान के लिए मायतन डैम आया हुआ था अब ये पुलिस जानकारी में लगी हुई है कि मृतक स्नान किया या नहीं कैसे उसकी मौत हुई फिलाल पुलिस हर बिंदों पर जाच कर रही है वहिमरितर की पत्नी ने बताया कि हमारे गाउं के एक कुछ युवक हमारे पती को कल घर से बुला कर ले गए थे काफी देर हो जाने के बाद जब घर नहीं लोटे तो मुझे अंदेशा हुआ और खोज में जारी किया आज गाउवाले से सूचना मिली कि मेरे पती का शव मैथन डैम में मिला मैं यखिन के साथ कह सकते हूँ कि मेरे पती की हत्या हुई है जब गिया ना तब मेरा दामाद बेटी आया है तब जाले दो उसका बाद इसको हम जाडेंगी तब वोला जाए जाए कि आप लो बोलो फुट वहां जंदर आदमी रहा आदमी इसका सामने किया है हम लग चार पर मेरा घर भाया बोले ले ताहम आप बोला रहा जाए उसको बोला के लिए जो से साइकिल ले गिया तो गिया ने हम उसका घर गिये पुछाने लिए हम पहुचा दिये हम ले किसका साथ गिया हम देकाने तब मेरा भाय आया तब मेरा भाय को बोला ऐसा ऐसा ब सब्सक्राइब करने वाला है साथ अपने साथियों के साथ कर लिए साराफिया था साराफिने के बाद पता चला की इधर आया था अब करता रहा है कि यह कैसे पानी में रुगा सब्सक्राइब कर लग रहा है इसके बारे में पर्थम दिश्टी अभी नहीं बोल पाएंगे यह थोड़ा सा हमको हटके लग रहा है तो अभी हम नहीं बता पाएंगे जाज के बाद ही इस तरह कर अब कि इस तरह कर दो